तो हेलो एन वेलकम आएम रोईद फ्रम वाज इंटेर तो गाइस आज देख सकते हो आज हम बनाने वाले वीडियो एस बैंक के उपर तो आप देख सकते हो इसमें लगभग चार परसेंड का उचाल देखने को मिला है अंतोर पे इस बैंक में इतना उचाल देखने को नहीं मि केने की बात करें तो इसमें अच्छी के गिरावड देखने को मिली थी बड़े स्टॉक अभी बढ़ रहा है इसके बीचे का एक रीजन है मैं आपको बताऊंगा पहले इसके मार्गेट केप के अगर बात कर ले तो 34,000 करोड़ का मार्गेट कैप है और इसका जो हाई था है penalty लगबग अप penalty देख सकतो 25 करोड़ की लगा गई थी तो एक case CB में गा था सेभी ने कहा है कि पच्चेस करोड की आपने पेनल्टी लगाई है तो उसको साबीत करना होगा अगर आप साबीत नहीं कर पाए तो यह पेनल्टी तब तक नहीं लगेंगी जब तक आप इस केस को साबीत नहीं कर पाऊंगे इसको फूर नहीं कर पाऊंगे तो सेभी ने इसके उपर स्टे लग नहीं होता है तब तक तक एक पच्छीस करोडी की पेनल्टी पर नहीं लगेंगे सो गाइज इसमें आगे इसका इमपेक्ट एस बैंक के उपर पड़ रहा है और इसमें अच्छा कासा हमें उच्छा देखने को मिल रहा है अगे अगर एक केस S-Bank के फेवर में जाता हमें दीख रहा है तो अगर S-Bank के उपर से केस हट जाता है तो इसमें और उच्छाल हमें देखने को मिल सकता है और जब S-Bank पे उपर केस हुआ था यह वाला तो इसमें अच्छी कासे हमें गिरावड देखने को मिली थी शेर 14 रुपे हसी पेसे से सीधा 13 रुपे पर आ गया था यही कारण था S-Bank के नीचे आने का और सेबी ने जैसे ही इसके उपर स्टे लगाया S-Bank को एक रहादवरी ख़वर मिली तो S-Bank में अच्छी घासे उच्छाल हमें आज देखने को मिल रही है So guys आपको अगर यह वीडियो पसंदा तो Please वीडियो को लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करना Thank you